Hello everyone, तो कैसे हैं आप लोग। इस वीडियो में हम गवर्नमेंट के द्वारा जो आज proforma release किया गया है, जिसमें जितने भी आपको डॉक्यूमेंट्स के एफिडेविट बनाने हैं वो किस फॉर्मेट में बनाने हैं वो बताया गया है। तो जो सबसे पहले proforma नंबर वन है, ये अभी आपके कोई काम का नहीं है। जब आपका एडमिशन किसी कॉलेज में हो जाएगा तो आप जब रिपोर्टिंग करने जाएंगे तो वहाँ पे कॉलेज वाले इसे प्रोवाइड करेंगे। जब इसमें आप अपनी सारी डिटेल्स भरेंगे कि आपका नाम, आपकी ऑल इंडिया रैंक, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, इसलिए अभी इसका आपके लिए कोई यूज़ नहीं है। सेकंड, ये भी कॉलेज वाले ही भरते हैं। थर्ड में फिर जो मिलिट्री पर्सन है और जो भूतपूर्व सैनिक है उनके लिए जो प्रमाण पत्र है उसका proforma नंबर टू है। तो यहाँ पे जो भी इस कैटेगरी में आते हैं वो अपनी डिटेल्स भर के जो भी जिला सैनिक कल्याण अधिकारी उनके यहाँ पे सील साइन होगी और ये फिर सर्टिफिकेट बन के तैयार हो जाएगा और इसका आप यूज़ कर सकते हैं रिजर्वेशन लेने के लिए। proforma नंबर टू बा में ये लिखा है कि मध्य प्रदेश में के बाहर या फिर मध्य प्रदेश के राज्य में कार्यरत सैनिक यदि इस कैटेगरी से वो अपना बच्चों का एडमिशन कराना चाहते हैं कॉलेज में तो वो भी इस फॉर्मेट में अपना सर्टिफिकेट बनवाएंगे और सील साइन करवा के इस सर्टिफिकेट का यूज़ करके रिजर्वेशन लेंगे। फिर ये भी सर्टिफिकेट है जो कि सैनिक कोटा के लिए है। अब ये है proforma नंबर तीन, जिसमें यहाँ पे डिटेल्स भर के जो फ्रीडम फाइटर कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं वो बच्चे इस सर्टिफिकेट का यूज़ करके यहाँ पे अपने डिटेल्स भर के जिला कलेक्टर के द्वारा सील साइन होने के बाद ये सर्टिफिकेट वैलिड होगा। तो आप इस फॉर्मेट में ये सर्टिफिकेट बनवाएंगे। उसके बाद ये आपके कोई काम का है नहीं, फोर एंड फाइव। अब मेन आता है सिक्स सेवन नंबर का proforma, जो कि आपको कल रजिस्ट्रेशन के टाइम लगेगा। तो ये होता है कि मध्य प्रदेश के स्थायी निवासी या फिर मूल निवासी अभ्यर्थियों के द्वारा भरा जाने वाला शपथ पत्र। इसमें ये लिखा होता है कि मैं इस इस राज्य का निवासी हूँ और मैंने अन्यत्र किसी राज्य से प्रमाण पत्र प्राप्त नहीं किया है एवं मैंने अन्य किसी राज्य से स्थानीय निवास पर प्राप्त नहीं किया है। मतलब मैं इसी राज्य का निवासी हूँ, मैं दूसरे राज्य की डोमिसाइल नहीं रखता हूँ। ये सारी चीज़ें इसमें लिखी होती है। सेम आपको हंड्रेड रुपीज़ के स्टाम्प पेपर में, ये आपको ध्यान रखना है कि आपको सौ रुपये के स्टाम्प पेपर में इसे नोटराइज्ड कराना है। आपका जो भी तहसील कार्यालय है वहाँ पे जहाँ भी कानूनी कार्य होते हैं, जहाँ पे आपको नोटरी वगैरह होती है, वहाँ पे आपको इस पूरे फॉर्मेट को सौ रुपये के स्टाम्प पेपर में प्रिंट करवाना है। उसके बाद किसी भी एडवोकेट से नोटरी करानी है, उसके बाद ये तैयार हो जाएगा आपका एफिडेविट। इसको आपको अपना डोमिसाइल सर्टिफिकेट और ये डोमिसाइल का एफिडेविट दोनों अलग अलग चीज़ें। डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो आपको तहसील से बनता है वो अलग है और ये नोटरी के बाद आप जो हंड्रेड रुपीज़ के स्टाम्प पेपर बनाएंगे ये अलग है। तो आपको दोनों का लगेगी अपनी रजिस्ट्रेशन के टाइम पे, तो ये आपको बनाना है। अब इसमें कुछ चेंजेस ये आए हैं लास्ट ईयर कंपेयर में कि एक और डेट ऐड हो गई है दस मई दो हज़ार तेईस को भली भांति पढ़कर समझ लिया है, जो कि लास्ट ईयर इतना ही तक था। अब यदि किसी ने लास्ट ईयर के हिसाब से इतना ही बनाया है तो उसको भी टेंशन लेने की कोई बात है नहीं। यदि आपने वैसा ही बना के रखा है तो वो भी चल जाएगा। यदि किसी ने नहीं बनाया तो वो पूरा जैसा ही लिखा है इसी फॉर्मेट में बना के कल उसका यूज़ कर ले, ठीक है। तो ये आपको बनाना ही है, इसके बिना आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा क्योंकि इसे अपलोड करना होता है। तो ये है proforma नंबर सेवन जो कि नौ अपने एमपी के डोमिसाइल वाले बच्चों के लिए है।
फिर ये वचन पत्र ये एक प्रकार से डिसिप्लिन सर्टिफिकेट है जिसकी उतनी अभी नीड है नहीं। आपको वो कॉलेज में एडमिशन के बाद कॉलेज वाले ही बनवाएंगे, बोलेंगे कि ये हमारा एंटी रैगिंग का एफिडेविट आप ये बनाइए। इसके बाद अब मेन एफिडेविट आता है कि शासकीय विद्यालय के विद्यार्थियों हेतु प्रमाण पत्र। अभी जो गवर्नमेंट की स्कीम आई है कि फाइव परसेंट रिजर्वेशन पॉलिसी, उसके लिए एक सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है। तो उसका जो परफॉर्मा है वो गवर्नमेंट ने अभी रिलीज़ किया है, जिसका परफॉर्मा नंबर टेन पे दिया हुआ है। तो इसमें सबसे पहले क्या दिया होगा कि यहाँ पे आपको राइट साइड में एक फ़ोटो चिपकानी होगी जो कि आपने neet 2023 में यूज़ किया है, ठीक। फिर यहाँ पे दिनांक, क्रमांक ये सब लिखा होगा। फिर यहाँ पे यह प्रमाणित किया जाता है कि आपका नाम, आपके पिता का नाम, आपकी मम्मी का नाम, स्थान, तहसील, जिला, ये सब लिखा होगा, ये सारी चीज़ें। उसके बाद आपका नाम और हस्ताक्षर, सॉरी यहाँ पे जो जिला शिक्षा अधिकारी उनके नाम और हस्ताक्षर होंगे और स्थान, ठीक है। तो ये सारी चीज़ भरने के बाद ये अब सर्टिफिकेट रेडी हो गया है आपको फाइव परसेंट रिजर्वेशन दिलाने के लिए। तो यही परफॉर्मा आपको अपने डिटेल्स भर के अपने जिला शिक्षा अधिकारी के पास लेके जाना है। और यदि आप ये कंडीशन फुलफिल करते हैं कि आपने छठवीं से लेकर बारहवीं तक सरकारी स्कूल से पढ़ाई किया हो या फिर नौवीं से लेकर बारहवीं तक सरकारी स्कूल से पढ़ाई किया हो, तो आपको इस योजना का बेनिफिट मिल सकता है। तो यही चीज़ें वहाँ भी पढ़ी पढ़े जाएंगे इस ऑफिसर के द्वारा और उसके बेसिस पे वो अपने सील साइन करेंगे और वो ये सर्टिफिकेट जनरेट करेंगे। तो ये परफॉर्मा है जो कि आपको बहुत अच्छे से रखना है, इसका प्रिंट आउट करा लीजिए और इसका आप बेनिफिट लेने के लिए अपने रिस्पेक्टिव जिला शिक्षा अधिकारी से इसमें सील साइन करवाइए और एक सर्टिफिकेट जनरेट कर लीजिए, जिससे आपको फाइव परसेंट रिजर्वेशन का बेनिफिट मिलेगा। अब जो ये परफॉर्मा नंबर टेन अ है और ये ब है, ये दोनों लगभग सेम ही है, इसमें कोई डिफरेंस है नहीं, आप दोनों में से कोई भी बना सकते हैं। इसमें बस क्रमांक लिखा है और यहाँ पे संदर्भ क्रमांक, बस इतना ही डिफरेंस है, बाकी सब कुछ सेम लिखी है चीज़ें। तो ये परफॉर्मा बहुत ही इंपॉर्टेंट है ऐसे बच्चों के लिए जो कि फाइव परसेंट का रिजर्वेशन लेना चाहते हैं। तो I hope आपको सारे परफॉर्मा समझ में आ गए होंगे कि कब किसकी ज़रूरत पड़ेगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। ऐसे ही वीडियो हम इस चैनल पे लाते रहते हैं काउंसलिंग से रिलेटेड, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होती है। और आपको जानकारी चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए। Thank you so much for watching this video. Thank you.